तो दोस्तों, जब आप एक वीडियो को YouTube पर अपलोड करने जाते हो तो वहाँ पर टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन इन चीज़ों को लिखने के बाद वहाँ पर एक ऑप्शन दिखा जाता है कि आपका वीडियो मेड फॉर किड्स है या फिर no it's not made for kids. आपको एक चूज़ करने के लिए बताया जाता है कि आपका वीडियो कौन सा है, ये आप स्टेटमेंट दें। तो तब आप कंफ्यूजन में आ जाते हैं कि आपको कौन सा ऑप्शन सिलेक्ट करना चाहिए, चाहे आपका गेमिंग चैनल हो या फिर कुकिंग चैनल हो या फिर एक टेक चैनल हो। सो, आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आप मेड फॉर किड्स इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो तब आपको क्या क्या बेनिफिट्स मिलेंगे या फिर क्या क्या आपको नुकसान झेलना पड़ेगा, एंड अगर आप no it's not made for kids डालेंगे तो आपको क्या क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। तो इन सब चीज़ों के बारे में आज की इस वीडियो में डिटेल में आपको मैं बताऊंगा। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपका सारा कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को जल्द से शुरू करते हैं। YouTube की पॉलिसीज़ को अगर देखा जाए तो YouTube के अंदर अंडर थर्टीन इयर्स की जो एज ग्रुप होते हैं, मतलब जो ऑडियंस होते हैं, तो उनको ही चाइल्ड कहा जाता है। मतलब तेरह साल के ऊपर वाले जो बच्चे होते हैं उनको चाइल्ड नहीं कहा जाएगा। तो वीडियो अपलोड करने के टाइम जो मेड फॉर किड्स ये वाला लाइन है, तो इसमें किड्स का मतलब है कि under thirteen years old age group. तो ये चीज़ आपको समझना पड़ेगा कि बच्चे मतलब एकदम बच्चे नहीं है, मतलब तेरह साल के नीचे जो बच्चे हैं उन्हें कहा जाता है। सो अब बात करते हैं कि आपको कब मेड फॉर किड्स ये ऑप्शन को सिलेक्ट करना चाहिए। तो अगर आप बच्चों के लिए कंटेंट बनाते हो, मतलब आपके टारगेट ऑडियंस ये तेरह साल के एज ग्रुप ही है, तो आपको तब मेड फॉर किड्स इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा। मतलब जो चैनल्स कार्टून वीडियोस बनाते हैं या फिर कुछ क्राफ्टिंग के चीज़ें दिखाते हैं, जैसे कि कुछ भी बनाना हो गया या फिर ड्राइंग हो गया, नर्सरी राइमिंग जैसे कि पोएम्स हो गया, तो ऐसे अगर कंटेंट्स आप बनाते हो तो तब आपको मेड फॉर किड्स इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा, क्योंकि आपका टारगेट ऑडियंस बच्चे ही है, मतलब तेरह साल के बच्चे ही आपके वीडियो को देखने वाले हैं। तो ऐसे में अगर आप no it's not made for kids ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर दिया तो तब आपका कंटेंट कभी भी बच्चों के पास नहीं जाएगा। ऐसे में आपका जो ऑडियंस है उनके पास ही आपका कंटेंट नहीं पहुंचेगा। तो अगर आपका content purely made for kids है और आपका टारगेट ऑडियंस तेरह साल के एज ग्रुप के बच्चे हैं, तो तब आपको मेड फॉर किड्स इस ऑप्शन को सिलेक्ट करके ही आपको वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करना होगा। तेरह साल का एज ग्रुप मतलब चार से लेकर तेरह साल के जितने भी बच्चे हैं उनको कहा जा रहा है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। दोस्तों और एक चीज आपको कह दूं, आप सिर्फ वीडियोस को ही कैटेगराइज नहीं कर सकते, आप आपके चैनल को भी कैटेगराइज कर सकते हैं ऑडियंस के हिसाब से। तो आपको क्या करना है कि आपके चैनल के सेटिंग में जाना है, इसके बाद चैनल पे, इसके बाद एडवांस सेटिंग पर जाना है और वहाँ से आपको ऑडियंस पहले से ही आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपके चैनल के जितने भी कंटेंट्स हैं, मतलब फ्यूचर में आप जितने भी कंटेंट्स अपलोड करोगे उनका ऑडियंस कौन है। क्या ये मेड फॉर किड्स मतलब कि स्ट्रिक्टली मेड फॉर किड्स है, मतलब बच्चे हैं, या फिर no it's not made for kids है, या फिर आप हर बार सिलेक्ट करेंगे आपके ऑडियंस ग्रुप को, मतलब आपको हर बार स्टेट करना पड़ेगा कि ये वीडियो किन लोगों के लिए है। बट दोस्तों यूट्यूब के अंदर कुछ रेस्ट्रिक्शन भी आपको झेलना पड़ेगा। मतलब अगर आप आपका चैनल, मतलब चैनल का कैटेगरी, वीडियो का नहीं, चैनल का कैटेगरी अगर आप मेड फॉर किड्स ऐसा हमेशा के लिए आप डाल देते हो तो एक नॉर्मल चैनल से आपके चैनल में कुछ फीचर्स कम मिलेंगे।
जैसे कि आपको बेल आइकॉन नहीं मिलेगा, मतलब कोई भी ऑडियंस आपके चैनल के लिए बेल आइकॉन नहीं प्रेस कर सकते। इसके अलावा आपके चैनल से अगर आप लाइव जाते हो तो आपके चैनल पे कोई भी लाइव चैट नहीं डाल पाएगा या फिर सुपर चैट भी आप एक्सेप्ट नहीं कर पाओगे। सिर्फ यही नहीं, जो भी ऑडियंस आपके वीडियोस को देख रहे होंगे तो वो लोग आपके वीडियोस पे कार्ड्स पे क्लिक नहीं कर सकते या फिर आपके वीडियो को प्लेलिस्ट पे सेव भी नहीं कर सकते। इसके अलावा मिनी प्लेयर पे जो भी वीडियोस को छोटा किया जा सकता है, मतलब कि एक नॉर्मल अकाउंट में जो किया जा सकता है, सो वो आप आपके चैनल पे, मतलब कि आपके चैनल पे जो वीडियोस है वहाँ पर कोई भी ऑडियंस उस वीडियो को नहीं कर सकता है। सो यही कुछ रेस्ट्रिक्शंस है जो आपको आपके चैनल पे फेस करना पड़ेगा अगर आप मेड फॉर किड्स ऐसे कंटेंट्स डालते हो आपके चैनल पर। सो इन सब चीज़ों को कहने के बाद अब मैं एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि आप no it's not made for kids इस कंटेंट को आप किड्स में कभी भी नहीं डाल सकते। मतलब आप किड्स कंटेंट को कभी भी no it's not made for kids ऐसा डाल सकते हो, मतलब इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन एक मैच्योर कंटेंट को आप कभी भी it's made for kids इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके वीडियो को अपलोड कभी भी नहीं कर सकते हो। अगर आप इस पॉलिसी को वायलेट करते हैं तो तब आपको भारी नुकसान सहना पड़ेगा, मतलब आपके ऊपर फाइन लग सकते हैं। सो, अगर आप यूट्यूब पर सिर्फ किड्स कंटेंट ही डालते हो तो तब आपका जो नेट रेवेन्यू होगा, मतलब आपके यूट्यूब चैनल से जो आपका टोटल इनकम रहेगा वो थोड़ा इफेक्टेड होगा बाकी नॉर्मल जितने भी यूट्यूबर्स हैं उनके कंपैरिजन में। सो, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है एक किड्स चैनल बनाने से पहले। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि कौन से कंटेंट्स में आप no it's not made for kids इस ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। तो देखिए no it's not made for kids ये वाला जो यूट्यूब पर ऑप्शन है इसको सिलेक्ट करके आप बिल्कुल सेफली खेल सकते हो। मतलब इसको सिलेक्ट करके अगर आप यूट्यूब पर वीडियोस अपलोड करते हो तो आपका कोई भी स्ट्राइक या फिर कुछ भी प्रॉब्लम आपको फेस नहीं करना पड़ेगा। ये एकदम बिल्कुल सेफ खेलने के लिए है, चाहे आपका कंटेंट किड्स कंटेंट हो या फिर ना हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। बट YouTube video को अपलोड करने के टाइम आपको और एक ऑप्शन दिया जाता है, शायद आपने नोटिस किया होगा, एज रेस्ट्रिक्शन मोड का एक सेक्शन दिया जाता है। आपको ये स्टेट करना होता है कि आपका video strictly restricted for 18 years old ऐसा है या नहीं। तो ये चीज no it's not made for kids इससे कंप्लीटली अलग है। सो दोस्तों यहाँ पर बहुत लोग कंफ्यूज होकर ये क्वेश्चन पूछते हैं कि अगर मैं अपना कंटेंट पे मतलब अपलोड करने के time no it's not made for kids इस ऑप्शन को सिलेक्ट करूं तो क्या मेरा वीडियो एज रेस्ट्रिक्टेड हो जाएगा? तो देखिए दोस्तों ये जो no it's not made for kids ये वाला ऑप्शन है और एक जो एज रेस्ट्रिक्शन है, ये दोनों चीजें कंप्लीटली डिफरेंट है। इन दोनों में आपस में कोई भी रिश्ता नहीं है। No it's not made for kids मतलब तेरह साल के ऊपर वाले ऑडियंस एंड एज रेस्ट्रिक्शन मतलब अठारह साल के ऊपर वाले ऑडियंस। तो आपको ये तय करना है कि आपका कंटेंट कौन से लोग देख सकते हैं, मतलब आपके टारगेट ऑडियंस कौन से लोग हैं, क्या ये तेरह साल के बच्चे हैं या फिर अठारह साल के ऊपर वाले बच्चे हैं, तो वो आपको डिटेक्ट करना है। तो एज रेस्ट्रिक्टेड कंटेंट्स मतलब जिनमें बहुत सारे एडल्ट सीन्स होते हैं या फिर बहुत सारे इनअप्रोप्रिएट गाली वगैरह होते हैं, तो ये सारे जो वीडियोस होते हैं इनको एज रिस्ट्रिक्शन में यूट्यूब डाल देता है। आपने बहुत सारे पॉपुलर यूट्यूबर्स के वीडियोस में देखा होगा कि बहुत सारे वीडियोस को एज रिस्ट्रिक्टेड यूट्यूब की तरफ से कर दिया जाता है, जिनमें बहुत सारे गालियाँ वगैरह हैं, तो इसके लिए कर दिया जाता है एज रिस्ट्रिक्टेड। बट अगर थोड़ा बहुत गाली रहता है तो तब वो एज रिस्ट्रिक्शन में नहीं जाता है, उसको सेफली तेरह साल के ऊपर वाले ऑडियंस के लिए रखा जाता है। अगर आप मुझसे पूछते हो कि मैं कौन से ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ अपने वीडियोस को अपलोड करने के लिए, तो मैं यहाँ पर no It's not made for kids इस ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ अपने वीडियोस को अपलोड करने के लिए, ताकि मेरे वीडियोस में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और मेरा टारगेट ऑडियंस बच्चे तो है ही नहीं, मैं चाहता हूँ कि मेरे वीडियोस 16 से लेकर 24 साल की जो एज ग्रुप है यही लोग देखें। सो मैं यहाँ पर no it's not made for kids इस ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ। सो अगर बात करें यूट्यूब एडसेंस से अर्निंग की, तो यहाँ पर सारे एड्स आपके लिए खुले हैं। एड्स में आपको कोई भी रेस्ट्रिक्शन आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा अगर आप no it's not made for kids इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते हो तो। और अगर यूट्यूब ऐप की फीचर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको सभी फीचर्स देखने के लिए मिलेंगे, आपको कोई भी रेस्ट्रिक्शन आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। जैसे कि मेड फॉर किड्स मतलब किड्स कंटेंट में आपको जो जो रेस्ट्रिक्शन देखने के लिए मिलता है, यहाँ पर आपको कोई भी रेस्ट्रिक्शन देखने के लिए नहीं मिलेगा। सो ये आपके ऊपर है कि आप कौन से कंटेंट को कौन सा ऑप्शन सिलेक्ट करके यूट्यूब पर अपलोड करते हो। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत सारा नॉलेज मिला होगा कि कौन सा ऑप्शन आपको यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करने के टाइम कौन सा ऑप्शन सिलेक्ट करना चाहिए इसके ऊपर। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे रिलेटेड और वीडियोस देखने के लिए। सो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, ये रहा मेरा आईडी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।